दर्शकों, हर हर महादेव, आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आप सभी जानते हैं 25 जनवरी दिन गुरुवार को पौष माह की पूर्णिमा तिथि है। इस पूर्णिमा तिथि को बहुत ही लाभकारी माना जाएगा। साल 2024 की पहली पूर्णिमा तिथि है यह। पूर्णिमा तिथि पर आपने गुरुजी से सुना ही होगा कई बार कि यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या है तो एक लोटा जल आपकी सभी समस्याओं का हल हो सकता है। ऐसी उपाय को लेकर आज हम आपके समक्ष में आए हैं। यदि आपको हमारे उपाय अच्छे लगते हैं मित्रों तो हमारे चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें और पूजनीय गुरुजी का शिव महापुराण कथा में बताया गया यह अचूक सा उपाय अवश्य ही करें। पूर्णिमा तिथि पर सुबह के समय आपको इस उपाय को करना है। सुबह के समय आप 12 बजे तक कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं। ब्रह्म मुहूर्त से लेकर दोपहर के 12 बजे तक कभी भी इस उपाय को आप अवश्य ही कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए यदि कोई विशेष परिस्थिति बन चुकी है, विषम परिस्थिति है, कई उपायों के बाद भी वह हल नहीं हो पा रही है, आपके कई प्रयासों के बाद भी जब वह समस्या हल नहीं हो पा रही है तो इस उपाय को अवश्य करें। इसके लिए केवल आपको एक लोटा शुद्ध जल लेना है। जी हाँ, तांबे के कलश में आपको जल लेना है। जल में क्या करना है, आपको एक कुछ भी मतलब आपको थोड़े से अनाज के दाने डालने, चाहे तो आप गेहूं के दाने डाल सकते हैं या सेगा जो चावल आता है जिसे हम अक्षत कहते हैं, वह डालकर भी आप शिवलिंग पर अर्पित कर देना है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का सच्चे मन से उच्चारण करना है। इस उपाय को आपको लगातार सात दिन तक करना है। पूर्णिमा तिथि से लेकर सप्तमी तिथि तक अवश्य ही करें। आपकी कामना महादेव अवश्य ही पूर्ण करेंगे। यदि उपाय पसंद आया है मित्रों तो हमारे चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव, आपकी कामना पूर्ण हो।